हाव रूफिक्स वान प्लस नोट एन्टू हंड्रेट फाइफ जी कॉल सेटिंग एरर प्रॉब्लेम्स नमस्कार दोस्तों तो आगर आप सभी का तिकर आज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों जैसे के आप स्क्रीन पर भी देख सकते यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है कॉ यह प्रॉब्लेम के बिलो को सब्सक्राइब वखिंब करो यहाँ फिर दील में सORW और चैनल को तक सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करके आपको बेल आइकोन क्लिक कर देना है अगर आपको ओनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर क्या करना है आप दोस्तों आपने मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिएगा ठीक है रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है आपको दुबारा से चेक करके देखना ह अगर problem solve हो जाता है ठीक है अगर नहीं होते तो आप अपने flight mode को open करेंगे flight mode को enable करके करीब एक minute आपको wait करना है ठीक है तो एक minute wait करने के बाद दोस्तों आपको flight mode disable करना है और उसकी बाद दुबारा से री चेक करके देखना है कि आपको problem solve हुआ है या नहीं हुआ है अगर solve हो जाते हैं ठीक है अगर solve नहीं होते तो next solution follow करना है जो कि दोस्तों आपको जाना है system पर reset पर क्लिक करना है और उसके बाद reset wifi mobile and bluetooth पर क्लिक करके sim card select कर लेना है जो भी sim अभी उसकर रहा है उसके बाद reset setting पर क्लिक करके mobile password को दे देना है and then आपके network setting reset हो जाएगा ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है आपको जाना है उपर में तो यहां भी मिलेगा एपस और नोडिफिकेशन तो एपस नोडिफिकेशन पर जाने के बाद आपको यहां पर देखनी को मिल जागा तो इसमें आपको टेप कर देना है इसमें टेप करने के बाद आपको phone service सर्च करके जाना है ठीक है तो पी के option पे आपको मिल जागा phone तो उसमें क्लिक कीजिए इस टोरेच पर जाएए इसका डेटा को क्लीन कीजिए क्लियर डेटा ओके एंड आपको बेक कर देना है और उसके बाद आप सिंप्ली पूरा बेक कीजिए मोबाइल को रिस्टार्ट किजिए एंदें दुबारा से जाके चेक आउट करके देखे प्राबलम ैं तो प्रावल्लम् के वज़ते हैं तो जब आपके नेकर प्रावल्लम हो जाएगा तो सारे साथ दोस्तों आपको जो मोबाइल की सीम है उसको आप इजेक्ट और इंसर्ट भी कर सकती है ठीक है तो इससे भी दोस्तों कई बार आपका प्रॉब्लम हो जाते और अगर आपका मोबाइल सौफ़एर अपडेट नहीं है तो सौफ़एर अपडेट करके ही यूज करें आपको इस तरह का कुई भी प्रॉब्लम नहों हो ठीकि इसके डिलेक्टर अगर आपको कुई प्रॉब्लम आजाते तो आप हमें सिंप्ली दोस्तों कमें चरते हैं या फ help में डूटर पर फॉलो करके में सरुब्ली और आज के अज के लिए बस इतना ही दोस्तों उमीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद होगा तेंक्स रॉआचिंग